हेलो एवरीवन, key2Blogging में आप सभी का स्वागत है। और इस video में हम देखने वाले हैं कि कैसे आप अपने AdSense डैशबोर्ड पे Singapore Tax Info और US Tax Info को फाइल कर सकते हैं। तो रिसेंटली जब मैंने अपना AdSense डैशबोर्ड ओपन किया तो वहाँ पे एक पेमेंट रिलेटेड एरर आया। तो वहाँ पे जब मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आपको Singapore Tax Info फाइल करना है एंड उसके बाद आपका जो US Tax Info है वो एक्सपायर होने वाला है थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2024 को, तो उसको आपको री अप्लाई करना है। तो कैसे करेंगे वो सारा प्रोसेस हम इस video में देखने वाले हैं, कैसे आप अपना Singapore Tax Info फाइल करेंगे और कैसे आप अपना जो US Tax Info है उसको री फाइल करेंगे। तो यहाँ पे क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगने वाला है और क्या-क्या प्रोसेस है, ये सब कुछ हम इस video में कवर करने वाले हैं। तो अगर आपको video अच्छा लगता है तो video को लाइक जरूर कीजिएगा एंड कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले यहाँ पे गो टू पेमेंट्स पे जाएंगे एंड यहाँ पे आप देख सकते हैं there are issues with your payment account. तो यहाँ पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे सबसे पहले एक एरर दिखाई दे रहा है, your tax form expire in December 31। So यहाँ पे Submit न्यू फॉर्म पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे सबसे पहले आपको Singapore Tax Info फाइल करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पे ऐड टैक्स इन्फो बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको अपना जो टैक्स डॉक्यूमेंट है उसको अपलोड करना है। तो यहाँ पे मैं स्टार्ट फॉर्म बटन पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे आपका सिंगापुर टैक्स फॉर्म खुल जाएगा। एंड यहाँ पे आपको बिजनेस टाइप सिलेक्ट करना है इंडिविजुअल। उसके बाद अगर आप सिंगापुर पे हैं तो आप यस करेंगे। तो मैं करेंटली इंडिया पे हूँ तो मैं यहाँ पे नो पे सिलेक्ट करूँगा। तो अगर आपका सिंगापुर में परमानेंट रेसिडेंट है तो आप यस कर सकते हैं। उसके बाद जीएसटी आपके है क्या सिंगापुर में, तो यहाँ पे नो पे क्लिक करूँगा। टैक्स एग्जेम्पशन के लिए हमको यस करना है, ये बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आप अपना कंट्री सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे ऑटोमेटिकली इंडिया सेलेक्ट आ रहा है। यहाँ पे आपको एक डॉक्यूमेंट अपलोड करना है तो मैं यहाँ पे अदर डॉक्यूमेंट पे क्लिक करूँगा। यहाँ पे आपको अपना जो पैन कार्ड है उसको अपलोड करना है। तो उसका जो फॉर्मेट है अगर आप उसको पीडीएफ, पीएनजी या जेपीईजी फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना पैन कार्ड अपलोड कर देता हूँ एंड उसके बाद आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है नो, क्योंकि पैन कार्ड का कोई एक्सपायरेशन डेट नहीं होता है। एंड यहाँ पे Submit कर देना है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो सिंगापुर का जो टैक्स फॉर्म है वो रिव्यू पे चला गया है। तो यहाँ पे शो टैक्स डिटेल्स पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे ये स्टेटस इन रिव्यू पे दिखा रहा है। कुछ टाइम के बाद ये अप्रूव्ड हो जाएगा। तो ये हमारा सबमिशन डेट है October 4 and proof of identity है हमारा जो पैन कार्ड। उसके बाद हम थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे एंड आप देख सकते हैं हमारा जो सिंगापुर का जो टैक्स इन्फो है ऑलरेडी अप्रूव हो गया है। एंड उसके बाद हम अपना जो यूनाइटेड स्टेट्स है उसको भी चेक करेंगे। तो यहाँ पे शो टैक्स डिटेल्स पे क्लिक करेंगे and United tax info fill करने के लिए आपको Submit न्यू फॉर्म पे क्लिक करना होगा। तो आप भी देख सकते हैं यहाँ पे your tax form expire on 12/31/2024। तो यहाँ पे मैं Submit न्यू फॉर्म पे क्लिक करूँगा यूनाइटेड स्टेट्स में। तो यहाँ पे स्टार्ट न्यू फॉर्म पे क्लिक करते हैं। उसके बाद स्टार्ट फॉर्म पे क्लिक करेंगे उसके बाद ये एक पॉपअप ओपन होगा एंड यहाँ पे आप अपना जो गूगल अकाउंट है उसको लॉगिन करना होगा, तो मैं लॉगिन कर लेता हूँ। उसके बाद आपको सिलेक्ट करना है इंडिविजुअल और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। ये पूछ रहा है कि are you a citizen of United States, तो मैं यहाँ पे नो पे क्लिक करूँगा, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको पहला ऑप्शन सिलेक्ट करना है जो कि इंडिविजुअल के लिए है, और आप, अगर आप एक बिजनेस है या एक बिजनेस एंटिटी है तो आप सेकंड ऑप्शन चूज कर सकते हैं। तो इंडिविजुअल के लिए फर्स्ट ऑप्शन हम चूज करेंगे और स्टार्ट फॉर्म पे क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पे आप अपना कंट्री सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको अपना पान कार्ड नंबर यहाँ पे डालना होगा। उसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप अपना जो एड्रेस है वो फिलअप करेंगे। एंड यहाँ पे आपको mailing address same as permanent address पे क्लिक कर सकते हैं या आप अपना डिफरेंट मेलिंग एड्रेस भी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है yes I am eligible for a reduce rate. तो यहाँ पे क्या होता है, जो आपका इंडिया और यूएस में ट्रीटी होता है कि आप जो भी इनकम कमाएंगे यूएस में वहाँ पे जो टैक्स लगेगा आपको रिड्यूस रेट पे टैक्स लगेगा, क्योंकि आपको दो दो बार टैक्स देना पड़ता है, यूएस एक बार यूएस में एक बार इंडिया में। तो आपको टैक्स कम करने के लिए ये सारा फॉर्म फिलअप कर किया जा रहा है। तो यहाँ पे रेसिडेंट पे क्लिक करेंगे और अपना जो कंट्री है वो चूज कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे इंडिया पे सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद इसको क्लिक करेंगे और यहाँ पे आर्टिकल सिलेक्ट करेंगे और विथहोल्डिंग रेट को 15% पे सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद सेकेंड ऑप्शन पे क्लिक करते हैं और विथहोल्डिंग रेट को 0% पे सिलेक्ट करते हैं। उसके बाद motion picture and TV royalty में भी सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे रिड्यूस रेट जो कम रेट है उसको सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आपको पूछ रहा है कि आप कोई भी सर्विस दे रहे हैं क्या यूएस में, तो मैं यहाँ पे नो पे क्लिक करूँगा एंड आई सर्टिफाई पे क्लिक करूँगा एंड यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। एंड यहाँ पे आपको पेपरलेस ऑप्शन मिलता है, तो आपको टर्म एंड कंडीशन पे सिलेक्ट करना है। एंड यहाँ पे देख सकते हैं पूरा टर्म एंड कंडीशन। उसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे एंड उसके बाद आई कंफर्म पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप अपना फॉर्म चेक कर सकते हैं। एंड ये हमारा जो फॉर्म है वो ऑटो फिल हो गया है, जो जो भी इंफॉर्मेशन हमने फॉर्म पे डाला हुआ है। तो यहाँ पे बस आपको आई कंफर्म पे क्लिक करके नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे इसको सिलेक्ट करना है एंड ये सारे जो ऑप्शन है उसको टिक मार्क करना है। उसके बाद हम यहाँ पे नीचे जाते हैं एंड यहाँ पे yes I am the beneficial owner named in the tax identity section. उसके बाद यहाँ पे आपको सबमिट करना है।
एंड यहाँ पे आपको कुछ दिखा रहा है कि आपका कुछ डॉक्यूमेंट मिसिंग है, तो यहाँ पे आपको प्रूफ ऑफ रेसिडेंसी प्रूफ करना है। तो यहाँ पे आप अपना जो ड्राइविंग लाइसेंस है, पासपोर्ट है या कोई भी गवर्नमेंट आईडी है जिस पे आपका जो रेसिडेंट प्रूफ रहता है, जिसमें आपका एड्रेस रहता है, उसको अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं अपना जो ड्राइविंग लाइसेंस है उसको अपलोड करूँगा एंड उसके बाद मैं यहाँ पे सबमिट डॉक्यूमेंट पे क्लिक करूँगा। एंड यहाँ पे देख सकते हैं वेरिफिकेशन इन प्रोग्रेस दिखा रहा है। उसके बाद कुछ टाइम के बाद ये ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा और एक ईमेल आपको आ जाएगा जब आपका जो टैक्स डॉक्यूमेंट वो एक्सेप्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे गॉट इट पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो Tax Residency है वो रिव्यू पे है और आपका जो सिंगापुर है वो ऑलरेडी एक्सेप्ट हो गया है और आपका जो भी यूएस का टैक्स इन्फो है वो इन रिव्यू पे है। तो इस इसमें थोड़ा टाइम लगता है रिव्यू होने में, उसके बाद यहाँ पे आपको अप्रूव्ड का ऑप्शन आ जाएगा। तो इस तरह से आप ये वाला जो Adsense का एरर है उसको फिक्स कर सकते हैं। तो आपका जो भी पेमेंट रिलेटेड सेटिंग्स है आप यहाँ से कर सकते हैं। तो बस आपको जाना है पेमेंट्स पे और पेमेंट इन्फो पे आपको ये सारा ऑप्शन मिल जाएगा। मेक श्योर करना है कि जो Adsense जिसके नाम पे है उसी का ही डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है एंड जो डॉक्यूमेंट अपलोड करना है उसका जो फॉर्मेट है वो J P E G, P N G या पी डी एफ फॉर्मेट में होना चाहिए। तो डॉक्यूमेंट क्लियरली विजिबल होना चाहिए जिससे कि आपका जो एप्लीकेशन है वो डिसअप्रूव ना हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड और भी, भी इस तरह का वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you.